हाँ जी, सत श्री अकाल भी साਰਿਆਂ ਨੂੰ, this is the Sher Putt, हाजिर हूँ मैं आज अपने नए वीडियो के साथ। तो कल जैसे मैंने वादा किया था, आज बेसिकली मेरा वीडियो है Nikita Tomar पर, जो बल्लभगढ़ में जो सीन हुआ है। तो भाई जो सीन हुआ है वो बहुत ही बुरा हुआ है, दुखद हुआ है, और भगवान रब उसकी आत्मा को शांति दे। और ऐसे कई केसेस हिंदुस्तान में हो रहे हैं, रेप, मर्डर, और जाने प्रियंका रेड्डी का केस हुआ था हैदराबाद में, ठीक है, आज से कुछ छः सात महीने पहले। फिर निर्भया हुआ, उसके बाद कई केसेस हुए। तो विमेन सेफ्टी आज की तारीख में एक बहुत बड़ा इशू है हिंदुस्तान में, बहुत बड़ा एक डिस्कशन पॉइंट है, बहुत कोर टॉपिक है। और मैं चाहता हूँ कि विमेन सेफ्टी भी कई, जैसे अब अमेरिका में तो विमेन को आप वेपन कैरी कर सकते हैं वो लोग, तो ऐसा कुछ होना चाहिए, प्रावधान होना चाहिए। मेरा एक सजेशन भी है कि लाइसेंस वेपन जारी किए जाएं। ये जो केस हुआ है ये बेसिकली एक Love jihad एंगल के तहत हुआ है। Love jihad में मैं डिस्कशन, और पुराना चैनल जिस पे मेरे पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर थे उस पर मैं डिस्कशन कर चुका हूँ। देखो भाई, Love jihad सीरियसली एक फंडा जो कि फैलाया जा रहा है। बेसिकली मैं किसी हिंदू मुसलमान सिख किसी धर्म में नहीं जाना चाहता, बट हर धर्म में अपने धर्म को बर्बाद और बेकार करने वाले लोग कई हैं। धर्म कोई बुरा नहीं होता, वो भाईचारा एक अच्छा नेकी सिखाता है, लेकिन उस धर्म को मॉडिफाई करना अपने तरीके से, उसकी टीचिंग्स को, उसकी फ़िलासफ़ी को मॉडिफाई करके उसको सोसाइटी में उसका गलत यूज़ करना, ये फिर टेररिज्म की तरफ लेके जाता है। और ये किसी भी धर्म से रिलेटेड हो सकता है। तो वही Love jihad है जो आ, ये लोग कर रहे हैं। तो भाई सुधर जाओ Love jihad वालों, तुम्हारे घर में बहू बेटियां बहनें हैं, ठीक है, कानून के हाथ भी बहुत लंबे हैं। अगर तुम नहीं सुधरे तो फिर हिंदुस्तान की पब्लिक सुधारेगी तुम्हें, ठीक है। और ऐसी सजाओं का इनके लिए प्रावधान होना चाहिए कि जैसे सऊदी अरेबिया में है और मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ में है कि भाई खून के बदले खून, इनके प्राइवेट ऑर्गन्स वहाँ पे उनके सरेआम पब्लिक एग्जीक्यूशन किया जाता है, वहाँ पे उनके जो प्राइवेट ऑर्गन्स हैं वो काट दिए जाते हैं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि इंडियन गवर्नमेंट कोई ऐसा प्रावधान करे जिसमें इनको एक ऐसी सख्त सज़ा दी जाए ताकि ये आइंदा से भी किसी बहू बेटी बहन के ऊपर आंख उठाने से पहले बीस बार सोचें, क्योंकि ये केसेस हिंदुस्तान में बहुत बढ़ रहे हैं। Delhi is known as the rape capital of world almost, ये बात सत्य है, कोई माने या ना माने, बहुत रेप होते हैं। तो ये भी बल्लभगढ़ दिल्ली एनसीआर की ही जो है वो घटना है, और मेरी सांत्वना है उनके परिवार के साथ। लेकिन जब Love jihad वालों को मेरा एक मैसेज है, एक पैगाम है, सुधर जाओ, सुधर जाओ, वरना हम सुधारने पे आ गए तो आने वाली पुश्तें, आने वाली जो पुश्तें, आने वाली हिंदुस्तान की जो पब्लिक सुधारने आ गई तो आने वाली पुश्तें <laughs> उनको तुम्हारे फिर बोलना नहीं चाहिए, तुम्हारे कह सकते हैं ना वो चाइल्ड वॉर्म या गर्भ, उसी के अंदर टीचिंग्स मिल जाएंगी कि किसी बहू बहन बेटी के ऊपर तुम आंख नहीं रख पाओगे। जैसे अभिमन्यु को चक्रव्यूह तोड़ने का सीन उसके गर्भ में मिल गया था ना, हम ऐसा दहशत और खौफ पैदा करेंगे ना कि तुम अगर ये Love jihad और ये सब चीज़ों में पड़े, अपने धर्म को बदनाम किया। और मेरा पहली अपील है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और इंडियन जुडिशरी इस उपलक्ष्य में कुछ करे, बट किसी की बेटी पे आंख रखना, Love jihad को फैलाना और इसके तहत कुछ करना, अपने धर्म को बदनाम करना, सुधर जाओ, सुधर जाओ, वरना हम सुधारने पे आए तो फिर मैंने बोल दिया। बच्चे पहले से ही बाय डिफ़ॉल्ट गर्भ में से ही ये टीचिंग लेके पैदा होंगे कि किसी की बहू बेटी पे आंख नहीं उठानी है, ठीक है ना, जब हम सुधारने पे आए, क्योंकि पब्लिक से बड़ा कुछ नहीं है। Government is for the people by the people, ठीक है। तो जनता सबसे बड़ी है, सुधर जाओ। और Love jihad और अगर कोई बड़ी मंशाएं हैं, कुछ है, गजवाए हिंद है, मैं पहले भी मेरे पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर थे पुराने चैनल पे, मैं बता चुका हूँ, कोई ऐसी मंशाएं हैं तो बता दिया था मैंने, कहा नदियों का पानी लाल होगा फिर, हाँ ऐसे जो भी हैं, गंगा भी लाल होगी, यमुना भी लाल होगी, और पाकिस्तान वालियाँ तो फिर वो तो फिर हम उसके लिए तो अलग ही तैयारी है हमारी इंडियन आर्मी की। तो सुधर जाओ, ऐसी मंशाएं दिमाग से निकाल दो। एक वार्निंग कम सजेशन वीडियो है मेरा, ऐसे कुत्तों को, बेगैरतों को, कानून को हम फॉलो करते हैं, हम रिस्पेक्ट करते हैं, और मैं चाहता हूं कि मोदी गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट इसके तहत सख्त सख्त से सख्त प्रावधान बनाए, स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस और अपने अपने जुडिशरी लॉज में अमेंडमेंट करे ताकि लड़कियां सेफ हो सकें। आप अगर हो सकता है तो इन लड़कियों को वेपन कैरी करने के लिए भी आप लोग करें, बट हाँ ठीक है, उसका मिसयूज़ भी हो सकता है। ये अमेरिका में चलता है कि वेपन को लीगल कर दिया जाए, वेपन कैरी करने को। बट मैं ये कह रहा हूँ कि Love jihad वालों सुधर जाओ, ना तो गजवा हिंद होगा ना Love jihad होगा। करते हो जो करना है जिसको करो, ठीक है, मैं ज़्यादा जाता नहीं हूँ। और Love jihad ये मैं किसी धर्म पे नहीं जाता, ठीक है, बट धर्म को, किसी भी धर्म को बदनाम करने वाले कई लोग होते हैं। तो Love jihad किसी भी धर्म में हो सकता है, कोई भी अपने तरीके से किसी भी एंगल से किसी भी मज़हब को मॉडिफाई करके अपने तरीके से वो यूज़ कर, क्योंकि देखो ये इंसान ने बनाया, आपको ऊपर वाले ने, रब ने आपको मज़हब दिया है, धर्म दिया है, लेकिन उसको मॉडिफाई इंसान ने किया और वो मॉडिफाई अपनी ज़रूरतों के हिसाब से कर रहा है, इसीलिए फिर वो क्राइम करता है, गलत काम करता है। तो सुधर जाओ, वरना सुधारने पे आए तो फिर गर्भ में ही माँ अपने माँ के पेट में ही तुम्हें बाय डिफ़ॉल्ट औरत और लो दूसरी औरतों की इज़्ज़त करना तुम्हें सिखा दिया जाएगा। वो ऐसे ही दिमाग में फिट होगा कि ऐसे सुधारेंगे कि आने वाली बीस सौ पुश्तें जो है ना, उन्हें कुछ पैदा होने के बाद इसकी अलग से क्लास लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या अलग से इसके बारे में समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो बाय डिफ़ॉल्ट तुम समझे ही आओगे। सुधर जाओ। ठीक है? तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों, ये था मेरा वीडियो और मेरी बहू, मेरी बहनें और माताएँ सब सेफ़ रहें, सुरक्षित रहें, मेरे हिंदुस्तान की माताएँ। आप लोग खुश रहिए, आबाद रहिए। जय हिंद, जय भारत।